आज हम लोग करेंगे Teachable का डिटेल review. हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani और यहाँ पर मैं डिजिटल टूल्स के रिलेटेड वीडियोस बनाता रहता हूँ। आज हम लोग बात करने वाले हैं Teachable के बारे में। Teachable और Thinkific ये दोनों एक ऐसे प्लेटफॉर्म है जो कि ऑनलाइन कोर्स सेलिंग के लिए काफ़ी Famous है। Thinkific के ऊपर मैं ऑलरेडी डिटेल्ड वीडियो बना चुका हूँ, वो आपको आई बटन के ऊपर मिल जाएगा। आज हम लोग बात करेंगे Teachable के बारे में। ये भी अच्छा प्लेटफॉर्म है, इसके क्या प्रोज है फ्रॉम इंडियन पर्सपेक्टिव, इंडिया में इसके क्या प्रोज है, क्या कौन से क्या पेमेंट्स लगेंगी, कौन से पेमेंट गेटवेज हैं, कौन सा प्लान आपको लेना चाहिए, सब कुछ ए टू जेड आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। सो Teachable यहाँ पे फाउंड किया गया था 2013 में। पहले इसका नाम था फेडोरा, दो साल बाद इसको यहाँ पे रीनेम कर दिया गया Teachable में। अगर मैं इसकी यहाँ पे प्राइसिंग की बात करूँ तो यहाँ पे तीन प्लान्स आपको मिलते हैं, बेसिक, PRO और बिजनेस। एनुअल रेट्स की बात करूँ तो 29, 99 और 249 पर है। एंड मेरे पास अभी फ़िलहाल यहाँ पे PRO वाला प्लान है, इसी का आज हम लोग रिव्यू करेंगे, इसी के बारे में डिटेल में भी जानेंगे। इनका कोई Free प्लान नहीं आता है एट प्रेजेंट, ये लोग 14 डे का ट्रायल देते हैं। हालांकि मेरे पास इससे अच्छा Coupon code है आप लोगों के लिए, तो इस वीडियो को आखिरी तक ज़रूर देखिएगा। यूज़र interface की बात करूं तो जैसे ही आप लोग लॉगिन करेंगे आपको इस तरह का यहाँ पे interface देखने को मिलेगा। लेफ्ट साइड पे आपको सारे मेन्यूज़ मिल जाएंगे, डैशबोर्ड मिल जाएगा यूज़र मैनेजमेंट के लिए, साइट मैनेजमेंट के लिए, सेल्स देखने के लिए, ईमेल्स करने के लिए, बेसिक सेटिंग्स, और जहाँ पर आपके कोर्स क्रिएट होंगे वो यहाँ से, और कोचिंग भी हम लोग यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। दोनों के बारे में अभी हम लोग डिटेल में जानेंगे। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे बात करते हैं लेसन्स के बारे में कि आप लोग किस तरह के यहाँ पे लेसन्स क्रिएट कर सकते हो। अगर आप लोग कोई भी online course सेलिंग प्लेटफॉर्म देख रहे हो तो लेसन्स उसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं। तो सबसे पहले हमें प्रोडक्ट्स कोर्सेज में जाना है। यहाँ से आप लोग अपने मेन कोर्सेज डिजाइन करोगे, न्यू कोर्सेज पे जाओगे एंड then नाम वगैरह दे करके आप डिजाइन कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने अपना एक कोर्स डिजाइन कर लिया है पहले से ही, डेमो कोर्स के नाम से है। करिकुलम में जाऊँगा तो इस तरीके का interface दिखता है हमें अपना लेसन क्रिएट करने के लिए। ऐड फाइल पे वीडियो, ऑडियो, पीडीएफ वगैरह डाला जा सकता है, टेक्स्ट डाल सकते हैं, क्विज डाल सकते हैं। अगर आपको कुछ कोड स्निपेट्स डालने हैं तो इसको डाल सकते हैं, कस्टम कोड और अपसेल भी यहाँ पे कर सकते हैं। अब डिटेल में जानते हैं इन सबको। वीडियो फाइल्स में कुछ नहीं रहता। सबसे पहले यहाँ पर आपको अपलोड कर देनी है अपनी एम पी फोर या एम ओ वी फाइल्स, वो ऑटोमेटिकली अपलोड हो जाते हैं। कमेंट्स कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। मैक्सिमम दो जी बी की फाइल यहाँ पर हम लोग अपलोड कर सकते हैं। और ये जितने भी अपलोडेड वीडियोज़ रहेंगे ये विस्टिया होस्टिंग पर स्टोर्ड रहते हैं। और यहाँ पे बेसिक ऑप्शन है वीडियो को लेकर के, आपको यहाँ पे कैप्शंस डालने कि नहीं डालने, एम्बेड कोई कर सकता है कि नहीं कर सकता है, और डाउनलोड कोई कर सकता है कि नहीं कर सकता है। अब हम लोग यहाँ पे बात करते हैं टेक्स्ट लेसन की। जैसे ही आप लोग यहाँ पे ऐड टेक्स्ट पे क्लिक करोगे आपका टेक्स्ट लेसन यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने भी कुछ डाले हैं और इसमें एक बात बुरी ये है कि जैसे मैं नीचे स्क्रॉल करता हूँ, ये जो ऊपर का जो हेडिंग वाला बार है ये नीचे नहीं आता है। तो अगर आप लोग लंबे टेक्स्ट लेसन क्रिएट कर रहे हो तो इसमें थोड़ी प्रॉब्लम आपको जा सकती है। बाकी आपको यहाँ पे बेसिक फंक्शनैलिटी सारी देखने को मिल जाती है। क्विज लेसन की बात करूँ तो यहाँ पर हम लोग क्वेश्चंस और आंसर डाल सकते हैं, मल्टीपल आंसर्स भी डाल सकते हैं। यहाँ पर एक जो मुझे बुरी बात लगी है वो एक्सप्लेनेशन नहीं दे सकता हूँ कि मैं कि क्यों सही है क्यों गलत है, उसका यहाँ पे कोई ऑप्शन नहीं दिया गया है।
और एक जो अच्छी बात लगी है वो ये लगी कि ग्रेडेड क्विज हो सकता है। ग्रेडेड क्विज मतलब स्टूडेंट सिर्फ एक ही बार इस पर अटेम्प्ट कर पाएगा और जो भी स्कोर रहेगा वो उसका फाइनल रहेगा। फिर अगर आपको यहाँ पे कोई भी कस्टम कोड डालना हो तो वो यहाँ पर आप डाल सकते हो। अगर आपको एम्बेड करना हो तो ऐड कस्टम कोड करेंगे, उसके बाद इस तरीके की स्क्रीन पे जो भी आपका कोड है वो यहाँ पे डाल दिया जाएगा। फिलहाल के लिए मैंने इस वीडियो के लिए यहाँ पर साउंड क्लाउड साउंड क्लाउड का एक कस्टम कोड डाला है, एम्बेड किया है यहाँ पर। इसको मैं प्रीव्यू करके भी अभी आपको बताऊँगा सारे लेसन्स को। और इसके बाद यहाँ पर हमें सर्वे का कोई फीचर नहीं मिलता है Teachable में। आप लोग इसको अगेन एम्बेड कर सकते हो, अपने गूगल फॉर्म्स को यहाँ पे एम्बेड कर सकते हो। इसके बाद पीडीएफ लेसन्स हैं, ऑडियो आप लोग अपलोड कर सकते हो, डाउनलोडेबल लेसन्स क्रिएट कर सकते हो। एंड देन कोडिंग लेसन्स है, ये इंटरेस्टिंग लगा मुझे काफ़ी। यहाँ पर आप लोग कोडिंग डाल सकते हो एंड इसकी जो अच्छी बात है यहाँ पर हम लोग लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं एंड लैंग्वेज के हिसाब से ये उसको कलर कोड कर देता है। तो लैंग्वेज में हमारे पास यहाँ पे P H P, C S S, H T M L, Java, इतनी सारी हमारे पास लैंग्वेजेस हैं और ये हर लैंग्वेजेस के हिसाब से यहाँ पर इसको कलर कोड कर देता है। तो ये मुझे इसकी सबसे अच्छी बात लगी है। अब अगर स्टूडेंट इंटरफेस की बात करूँ तो जैसे स्टूडेंट लॉगिन करेगा उसको इस तरीके से अपना कोर्स दिखेगा और जैसे ही वो जाएगा, मैंने इस तरीके का यहाँ पे लेआउट सेलेक्ट किया है। पहले यहाँ पे लेआउट के ऑप्शंस नहीं थे बट अब यहाँ पर लेआउट के ऑप्शंस भी आ गए हैं। और यहाँ पर स्टूडेंट जैसे यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक करेगा ये स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे कमेंट किया जा सकता है, हालांकि डिस्कशन पैनल यहाँ पे नहीं दिया गया है, सिर्फ कमेंट कर सकते हैं यूजर। वीडियो प्लेबैक की बात करूँ तो ये विस्टिया पे अपलोडेड रहते हैं, यहाँ से आप लोग स्पीड वगैरह देख सकते हो, क्वालिटी चेंज कर सकते हो और कैप्शंस वगैरह भी यहाँ से आप लोग इनेबल डिसेबल कर सकते हो। टेक्स्ट लेसन यहाँ पे इस तरीके से दिखेगा। वीडियो को यहाँ पे आप लोग टेक्स्ट लेसन के अंदर एम्बेड नहीं कर सकते हो, लेकिन एक और ब्लॉक डाल सकते हो। कस्टम ब्लॉक पे मैंने यहाँ पे यूट्यूब वीडियो डाल के रखा है। उसके बाद यहाँ पे क्विज लेसन है। क्विज लेसन पे यहाँ पर मैं सिलेक्ट कर सकता हूँ, लेकिन अगेन मुझे यहाँ पे एक्सप्लेनेशन नहीं मिलेगा कि ये सही क्यों है और ये गलत क्यों है, उसका यहाँ पर कोई ऑप्शन नहीं दिया गया है। एम्बेड यहाँ पर कुछ भी कंटेंट किया जा सकता है। यहाँ पर मैंने साउंड क्लाउड को किया है। फिर सर्वे के ऑप्शन Teachable पे नहीं है। पीडीएफ लेसन की बात करूँ तो जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे इस तरीके से लेसन दिखेगा। पीडीएफ लेसन की अच्छी बात यह है कि यहाँ पर मैक्सिमम लिमिट अच्छी खासी है। मैंने थर्टी फाइव एम बी की यहाँ पे अपलोड करके देखी और ये ईजिली अपलोड हो गई। ऑडियो की बात करूँ तो यहाँ पर ऑडियो को ऐसे अपलोड किया जा सकता है और इस तरीके से प्लेबैक रहेगा ऑडियो का। डाउनलोडेबल लेसन्स भी यहाँ पे डाले जा सकते हैं। ये दो डाउनलोडेबल मैंने डाले थे। कोडिंग लेसन्स की बात करूँ तो कोडिंग लेसन्स इस तरीके से दिखेंगे, जो पीएचपी कोड रहेगा वो इस तरह से दिख जाएगा। यहाँ पर मैंने माई एसक्यूएल डाला है उसके नीचे and then HTML code. So अच्छी चीज़ है depending upon the purpose you are using it for. अब बात करते हैं यहाँ पे ड्रिप कंटेंट की। यहाँ पर ड्रिप कंटेंट भी डाला जा सकता है। ड्रिप कंटेंट मींस कि आप लोग एक कुछ स्पेसिफिक टाइम बाद अपने लेसन यहाँ पे पब्लिश करना चाहते हैं। जैसे लेसन वन यहाँ पे पहले दिन पे मिलेगा, लेसन टू दूसरे दिन पे, लेसन थ्री पांचवें दिन पे। तो मान लो अगर आप लोग कोई चैलेंज वाले वीडियोस बना रहे हो, थर्टी डे चैलेंज या फिर कुछ ऐसे वीडियोस बना रहे हो जिसपे एक्चुअल में स्टूडेंट को यहाँ पे टाइम लगेगा सीखने के लिए, तब आप लोग यहाँ पे ड्रिप कंटेंट का यूज़ कर सकते हो। अब ड्रिप कंटेंट में मुझे एक प्रॉब्लम ये लगी कि मैं इसको यहाँ पे सिर्फ सेक्शन से ही ड्रिप कर सकता हूँ। मतलब जैसे यहाँ पे मैंने नाइन पब्लिश लेक्चर्स हैं, तो मैं इनको अलग-अलग नहीं ड्रिप कर सकता हूँ। मेरा जो एक सेक्शन रहेगा वो एक साथ ड्रिप होगा, फिर जो दूसरा सेक्शन रहेगा सेक्शन टू मैं उसकी यहाँ पे डेट सेट कर सकता हूँ कि वो कितने दिन बाद आएगा। हालांकि इसको अचीव करने के लिए मैं हर एक लेसन को अलग-अलग सेक्शन में डाल सकता हूँ। इसके बाद यहाँ पर आप लोग सर्टिफिकेट्स भी इशू कर सकते हो PRO वाले प्लान के अंदर। आप जैसे ही आपका कोर्स खत्म होगा स्टूडेंट को यहाँ पर सर्टिफिकेट मिल जाएगा। इस तरीके का सर्टिफिकेट मैं यहाँ पे इशू कर सकता हूँ अपने स्टूडेंट्स को। फिर यहाँ पर कोचिंग प्रोडक्ट्स वगैरह भी डाले जा सकते हैं। अगर आपको किसी को कंसल्टेंसी देनी है या फिर किसी के लिए फ्रीलांस का काम करना है तो वो यहाँ पर आप लोग डाल सकते हो। कोचिंग सेगमेंट में मैंने यहाँ पे केपी कोचिंग के नाम से डाला है। इसके बाद यहाँ पे नेम, बेसिकली हेडिंग वगैरह, ऑथर, कितनी फीस रहेगी आपकी, और अगर आप लोग कैलेंडर वगैरह यूज़ कर रहे हो तो उसके साथ यहाँ पे डायरेक्टली इंटीग्रेट कर सकते हो। अब जैसे अगर मैं इसका प्रीव्यू करके बताऊँ तो ये इस तरीके से दिखेगा मेरे क्लाइंट को, और यहाँ पे माइलस्टोन रहेगा और प्लीज़ बुक अ कॉल। यहाँ पर मैंने उसको कैलेंडर दे दिया वो बुक करने के लिए। तो जैसे ही वो परचेस कर लेगा उसको यहाँ पर इस तरीके से पैनल मिल जाएगा। अगर आप लोग कैलेंडर यूज़ कर रहे हो तो उसका यहाँ पे इंटीग्रेशन हो जाएगा। मैं यहाँ पे कैलेंडर नहीं कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे टाइडी कैल कर रहा हूँ, तो मुझे यहाँ पर उसका इंटीग्रेशन मिल जाएगा। रिपोर्ट्स की बात करूँ तो यहाँ नीचे आपको स्टूडेंट रिपोर्ट्स भी मिल जाती है, जहाँ पर आपको पूरा ओवरव्यू मिल जाएगा कि कितने स्टूडेंट्स है, कितना कंप्लीट किया है, कितने लोगों ने यहाँ पे पूरा पे किया है, कितने फ्री स्टूडेंट्स हैं, और यहाँ पे video stats, quiz scores, leader boards, video engagement, ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपको दिख जाती हैं। पेज बिल्डर्स की बात करें तो Teachable में आपको यहाँ पर इनके होम पेज के लिए page builder, इनके अप सेलिंग के लिए चेकआउट वाले पेज पर एक page builder आपको मिल जाता है, थैंक यू पेज के लिए मिल जाता है, और जो प्रोडक्ट का जो पेज है उसके लिए भी page builder मिल जाता है। तो होम पेज के page builder के लिए हम लोग जाएंगे साइट पे, यहाँ पे पेजेस पे, यहाँ पर हमें home page, privacy policy, terms of use, इन सब के मिल जाते हैं। मैं यहाँ पे एडिट पे क्लिक कर देता हूँ और इसके बाद हमारा जो इनका page builder है वो खुल जाएगा। इस तरीके से इनका यहाँ पे page builder रहता है। यहाँ पर आपको सारी चीज़ें मिल जाती है। लेफ्ट हैंड साइड पे इसको यहाँ से हम लोग अरेंज कर सकते हैं। बैनर को मैंने नीचे कर दिया, फीचर प्रोडक्ट्स को मैंने यहाँ ऊपर कर दिया। इन सबको एडिट कर सकते हैं, कलर्स को एडिट कर सकते हैं, टेक्स्ट को एडिट कर सकते हैं, लिंक्स को एडिट कर सकते हैं, और ये यहाँ पर इन सबको भी मैं एडिट कर सकता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे फीचर प्रोडक्ट्स पे क्लिक करूँगा मुझे यहाँ पर ऑप्शंस आ जाएंगे, मुझे किसको रखना है किसको नहीं रखना है। और क्या है हमारे पास, ईमेल मैं यहाँ पे कलेक्ट कर सकता हूँ। अगर मेरे मान लो मुझे अभी कोर्स में बना रहा हूँ तो मैं पहले से यहाँ पे एक ईमेल लीड के लिए फॉर्म डाल सकता हूँ, इमेज विद टेक्स्ट डाल सकता हूँ, टेक्स्ट ग्रिड डाल सकता हूँ, और काउंटडाउन नहीं है यहाँ पर, काउंटडाउन होता तो और अच्छा रहता। यही सेम मुझे page builder यहाँ पे मेरे कोर्सेज़ के लिए भी मिल जाता है। जैसे मैं कोर्सेज़ पे क्लिक करके पेजेस पे जाता हूँ तो मेरा जो कोर्स प्रोडक्ट का जो पेज रहता है उसको भी मैं इसी तरीके से यहाँ पे क्रिएट कर सकता हूँ। जैसे ये रहा मेरा मेन सेल्स पेज, हम लोग इसको एडिट करते हैं सबसे पहले। तो यहाँ पर मेरा स्पेसिफिक कोर्स का पेज आ गया है। यहाँ पर मैं बैनर मैंने अगेन डाल के रखा है, फिर इमेज में टेक्स्ट डाली है, फिर टेक्स्ट, फिर कुछ और टेक्स्ट, फिर करिकुलम डाल के रखा है। तो यहाँ पर मैं करिकुलम को ऊपर कर देता हूँ। तो जैसे ही बैनर गया, बैनर के नीचे यहाँ पर मेरा करिकुलम आ गया, और यहाँ से प्रीव्यू भी कर सकते हैं। और प्राइसिंग यहाँ पर मैंने नीचे डाल के रखी है, मैं ऊपर डाल देता हूँ इसको, इसके नीचे यहाँ पे प्राइसिंग आ गई। बाकी इन सब का यहाँ पे कुछ ऑप्शंस अच्छी अच्छा नहीं है तो मैं इन सबको यहाँ पे हटा देता हूँ। लीड्स को यहाँ ऊपर डाल देता हूँ और एक वीडियो भी डाल देता हूँ। बाकी इन सबको यहाँ पर मैं डिलीट कर दूँगा।
हाइड भी कर सकते हैं वैसे। तो ये मेरा फाइनल कोर्स का पेज बन गया। अब हम लोग यहाँ पे इसको प्रीव्यू कर लेते हैं। प्रीव्यू में इस तरीके से दिखेगा और जैसे ही यहाँ पर इमेज लोड हो जाएगी, गेट स्टार्ट पे क्लिक करेंगे तो चेकआउट पेज पे चले जाएंगे। यहाँ पे करिकुलम आ गया है, प्रीव्यू करेंगे, प्रीव्यू हो जाएगा। और इसकी एक खास बात यह है कि इसके जो प्रीव्यू वाले लेक्चर्स है वो स्टूडेंट यहाँ पे प्रीव्यू कर सकते हैं बिना रजिस्टर करे हुए। ऐड न्यू ब्लॉग पे क्लिक करें तो वही सारी सेम चीज़ें हमें मिलेगी जो हमें होम पेज पे भी मिल रही थी। फिर यहाँ पर जो चेकआउट वाला पेज है इस पर भी हम लोग यहाँ पर कुछ एडिट्स कर सकते हैं। तो जैसे ही मैं एडिट पे जाऊँगा यहाँ पर हमें बुलेट पॉइंट्स डाल सकते हैं, यहाँ पे टेस्टिमोनियल्स डाल सकते हैं, बुलेट पॉइंट्स डाल सकते हैं, यहाँ पर मैंने डाल दिए हैं। और नीचे अगर आपको थर्टी डे रिफंड दे रहे हो तो उसका यहाँ पर कोई बैच भी हम लोग डाल सकते हैं। ये तीन हमें ऑप्शंस मिल जाते हैं चेकआउट पेज में। इसके बाद यहाँ पर थैंक यू पेज होता है। जैसे ही कोई परचेस कर लेता है उसके बाद ये थैंक यू पेज यहाँ पर हमें दिखाई देता है। तो थैंक यू पेज में एक चीज़ जो हम लोग एडिट कर सकते हैं वो है अपसेल। अपसेल का यहाँ पर आपको एक नया ब्लॉक देखने को मिलेगा। जैसे ही ऐड न्यू ब्लॉक पे करेंगे अपसेल का मिलेगा। अपसेल बेसिकली यहाँ पर आपको नीचे एक और प्रोडक्ट मिल जाएगा जैसे आप लोग अपसेल कर सकते हो। जैसे यहाँ पे थैंक यू हुआ वैसे यहाँ पर एक टेक्स्ट आ गया कि थैंक यू और उसके बाद ये अपसेल है। तो अगर मान लो मैंने कोर्स सेल किया है, मुझे उसकी कंसल्टेंसी भी चाहिए, क्योंकि जिनको एकदम पर्सनल कंसल्टेंसी चाहिए वो यहाँ पर मेरी इस कोचिंग को खरीद ले। तो यहाँ पर मैंने एक प्रोडक्ट डाल दिया अपने अपसेल करने के लिए। फिर यहाँ पर आप लोग कस्टम एच टी एम एल और सी एस एस स्क्रिप्ट्स भी डाल सकते हो। तो जिस तरीके से आप लोग इसको मॉडिफाई करना चाहो वैसे आप लोग इसको मॉडिफाई कर सकते हो। सो इन शॉर्ट जो इसका page builder है it is good, it is definitely not the best but it is good. Beginners और इंटरमीडिएटरी लेवल के लिए ये काम कर, कर जाएगा। एनालिटिक्स की बात करूँ तो यहाँ पर आपको गूगल एनालिटिक्स मिल जाता है। आप लोग यहाँ पे सेगमेंट का भी यूज़ कर सकते हो और आपको फेसबुक पिक्सल भी मिल जाता है। यहाँ पर आपको मिक्स पैनल नहीं देखने को मिलता है जो कि एनालिटिक्स के लिए काफ़ी अच्छा है ऑनलाइन कोर्स सेलर्स के लिए, लेकिन आप लोग सेगमेंट के थ्रू उसको कर सकते हो चाहो तो। पेमेंट कलेक्शन की बात करूँ तो यहाँ पर आप लोग पेमेंट कलेक्शन के लिए Teachable पेमेंट्स का यूज़ कर सकते हो, लेकिन वो इंडिया में एलिजिबिलिटी इसकी नहीं है। Teachable पेमेंट्स इनका खुद का पेमेंट गेटवे, ये लोग यहाँ पे स्ट्राइप एक्सप्रेस का यूज़ कर रहे हैं उसको पावर करने के लिए। और जो सेकंड ऑप्शन आता है हमारे पास वो पेपाल का आता है, लेकिन जो उसकी फ़ीस है वो बहुत ज़्यादा है, 2.9% और प्लस 30 सेंट्स यूएस सेल्स के लिए, और जो इंटरनेशनल सेल्स है उसके लिए 3.9%। तो अगर आप लोग इंडिया से यहाँ से अगर कोई परचेस करेगा तो उसको यहाँ पे आपको हैवी फीस देनी पड़ेगी और वो भी आपके पेपाल पे आएगी। स्ट्राइप अकाउंट पे यहाँ पर आप लोग स्विच कर सकते हो, लेकिन स्ट्राइप अकाउंट इनका सिर्फ प्रोफेशनल प्लान पे रहेगा, बेसिक प्लान पे अवेलेबल नहीं है। इसके पेमेंट ऑप्शंस की वजह से मैंने यहाँ पर Teachable नहीं लिया था, पेपाल की फीस काफ़ी हाई हो जाती है। स्टूडेंट प्राइसिंग की बात करूँ तो free one time purchase payment plan हो जाता है, मतलब एक ईएमआई की तरह हो जाता है कि आप लोग fix number of monthly payments में दे दो, और फिर सब्सक्रिप्शन का भी यहाँ पर ऑप्शन है। ये चारों ऑप्शन आपको इनके बेसिक और PRO दोनों प्लान में मिल जाते हैं। फिर यहाँ पर आपको जेपियर का सपोर्ट भी मिल जाता है Teachable में। बेसिक प्लान में यहाँ पर आपको जेपियर के ट्रिगर्स मिल जाएंगे और जो इनका PRO वाला प्लान है उसमें आपको जेपियर के एक्शन भी मिल जाएंगे। तो जेपियर का इंटीग्रेशन है यहाँ पर। देन यहाँ पर वेबहुक्स भी है, अगर आपको यहाँ पर वेबहुक का यूज़ करना है तो आप लोग वो कर सकते हो। जैसे अगर आप लोग कोई दूसरा यहाँ पर इंटीग्रेशन के लिए यूज़ कर रहे हो, जैसे कि पैबली कनेक्ट यूज़ कर रहे हो या फिर इंटीग्रेटली यूज़ कर रहे हो, देन आप लोग वेबहुक्स का यहाँ पे यूज़ कर सकते हो ट्रिगर करने के लिए। एक्शन के लिए इसको अभी तक नहीं यूज़ किया जा सकता है वेबहुक्स के लिए, लेकिन अगर आपको ट्रिगर करना है किसी और प्लेटफॉर्म के ऊपर जेपियर को छोड़ के, तब फिर आप लोग वेबहुक्स का यूज़ कर सकते हो, ये आपको PRO प्लान में मिल जाएगा। फिर यहाँ पर एफिलिएट्स की बात करूँ तो यहाँ पर आप लोग यूज़र्स को एज एन एफिलिएट भी ऐड कर सकते हो एंड then बता सकते हो कि उनको कितनी परसेंट कमीशन मिलेगी और किन प्रोडक्ट्स के ऊपर मिलेगी। नोटिफिकेशंस की बात करूँ तो यहाँ पर आप लोग नोटिफिकेशंस एडिट कर सकते हो कि जब भी कोई यहाँ पर कमेंट आए, स्टूडेंट वगैरह ज्वाइन करे तो आपको मेल आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए। स्टूडेंट ईमेल नोटिफिकेशन भी है यहाँ पर कि स्टूडेंट्स को कब कब यहाँ पे ईमेल रिसीव होने चाहिए, वो भी यहाँ पर आप लोग ऑन ऑफ कर सकते हो। देन यहाँ पर हमारे पास ईमेल्स के लिए एक अलग ही टैब है, यहाँ पर ईमेल्स कर सकते हो आप लोग स्टूडेंट को, सिंगल स्टूडेंट को भी कर सकते हो और पूरे अपने जिन्होंने आपके साथ कोर्स लिया है उनको भी यहाँ पर ईमेल कर सकते हो। और जो इसमें मुझे एक और चीज़ अच्छी लगी है वो इनका टेम्पलेट एडिटर। बेसिकली जो भी टेम्पलेट्स हैं यहाँ पर, जैसे ही स्टूडेंट यहाँ पे साइन अप कंफर्मेशन करेगा उसको एक ईमेल जाएगा, वो ईमेल क्या रहेगा वो ये रहेगा। तो मैं यहाँ पर उसको एडिट कर सकता हूँ। तो यहाँ पर मैं अपने किसी कोर्स का लिंक डाल सकता हूँ, चाहूँ तो कुछ अपसेल कर सकता हूँ, कुछ पीडीएफ डाल सकता हूँ, कुछ सोशल मीडिया के लिंक्स डाल सकता हूँ। तो ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी लगी है इनका template editor. It is really good and you can get real creative with this one. Email integrations की बात करूँ तो यहाँ पर हमारे पास कन्वर्ट किट है एंड देन नीचे आते हैं तो हमारे पास मेल चिंप है। ये दो मेन ऑप्शंस हैं। और अगर आपको कुछ और यहाँ पे यूज़ करना है तो फिर आप लोगों को ज़ेपियर या फिर किसी और थर्ड पार्टी ऑटोमेशन टूल का यूज़ करना पड़ेगा। कस्टम डोमेन्स भी यहाँ पर आप लोग सेट कर सकते हो इनके बेसिक प्लान से लेकर के। अब अगर मैं इसके यहाँ पे कूपन्स की बात करूँ तो आप लोग कूपन्स भी क्रिएट कर सकते हो। और जो उसमें मुझे एक चीज़ अच्छी लगी है वो है बल्क Coupon Generator. ये आपको इनके PRO प्लान में भी मिल जाता है and I think basic plan में भी है। तो मैं यहाँ पर बल्क Coupon जनरेट कर सकता हूँ और ये जितने भी सारे कूपन्स रहेंगे ये यूनिक रहेंगे, एक बार के लिए रहेंगे। यूनिक बल्क कूपन्स क्रिएट करना काफ़ी यूजफुल हो सकता है कुछ सिनेरियोज के लिए। सपोर्ट की बात करूँ तो यहाँ पर आपको ईमेल नॉलेज बेस भी मिल जाता है इनका अच्छा खासा, और देन चैट का भी ऑप्शन है अगर आप लोग इनके PRO प्लान के ऊपर हो तो। पर्सनली मैंने यहाँ पे ईमेल ट्राई करके देखा, ईमेल पे मुझे कभी रिप्लाई जल्दी आए, कभी टाइम भी लगा है मुझे, और ईमेल्स के रिप्लाई वॉज सेटिस्फैक्ट्री, लेकिन कभी कभार मुझे उनसे दो तीन बार कम्युनिकेट करना पड़ा एक ही चीज़ को लेकर के। तो इट इज़ डिसेंट बट मेरे एक्सपीरियंस में it was not the best. Support में यहाँ पर आपको इनका एक Teachable यू करके इनका कोर्स है जहाँ पर इन्होंने काफ़ी सारी चीज़ें एक्सप्लेन करी है। अगर आप ऑनलाइन कोर्स क्रिएटर हो तो कि कोर्स टॉपिक कैसे चुनना है, कैसे अपना कोर्स क्रिएट करना है, कैसे लॉन्च करना है, कैसे ऑडियंस को बिल्ड करना है, ये वाला कोर्स भी आपको यहाँ पे फ्री में मिल जाएगा जब आप इनका PRO प्लान लेते हो तो। फिर यहाँ पर एक डिस्कवर डॉट Teachable भी है, यहाँ पर जितने भी पॉपुलर कोर्सेज रहते हैं Teachable के वो आपको देखने को मिल जाएंगे अलग अलग कैटेगरीज के लिए। तो ये यूडेमी के मार्केट प्लेस की तरह नहीं है, यहाँ पर मुझे कुछ सर्च ऑप्शन भी नहीं दिख रहा है, तो I don't know कि इसका सक्सेस रेट कितना है, यहाँ से कितने कन्वर्जन्स आते हैं। नाउ इससे पहले यहाँ पर मैं बेस्ट प्लान के बारे में आपको बताऊँ, मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि Teachable ने मुझे किसी भी तरह से इस वीडियो के लिए स्पॉन्सर नहीं किया है। जो भी यहाँ पर मैं बता रहा हूँ वो मेरी खुद की अनबायस्ड ओपिनियंस है जो मैंने एक्सपीरियंस किया है। हालांकि अगर आप लोग मेरे नीचे दिए गए लिंक से परचेस करोगे तो उससे मुझे थोड़ी कमीशन मिलेगी बिना कुछ आपके एक्स्ट्रा कॉस्ट पे किए हुए। इनफैक्ट आपको यहाँ पे बेटर डिस्काउंट ही मिलेगा अगर आप लोग मेरा नीचे दिए गए लिंक यूज़ करोगे। तो अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो आप लोग मुझे सपोर्ट कर सकते हैं मेरे नीचे दिए गए लिंक को यूज़ करके। Thank you.
Now coming on to the best plan, तो यहाँ पर हमारे पास तीन प्लान है, basic, pro, business. Basic plan यहाँ पर मैं रिकमेंड नहीं करूँगा क्योंकि यहाँ पर एक तो फाइव परसेंट की ट्रांजैक्शन फीस लगती है, ऊपर से सिर्फ आप लोग यहाँ पे पेपाल का यूज़ कर सकते हो, स्ट्राइप का भी ऑप्शन नहीं मिलता है, तो जो फीस रहती है वो काफ़ी हाई साइड पे चली जाती है। तो बेसिक प्लान यहाँ पर मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगा Teachable के लिए। जो मैं रिकमेंड करूँगा वो रहेगा इनका PRO प्लान। PRO प्लान काफ़ी वैल्यू फॉर मनी, अगर आपको वेबहुक्स वगैरह यूज़ करने हैं तो फिर आप लोग PRO प्लान की तरफ देख सकते हो। तो आपको मेरे नीचे दिए गए लिंक पे जाना है, go dot Kripesh Advani dot com slash teachable promo. उसके बाद यहाँ पर आपको PRO प्लान सिलेक्ट कर लेना है एंड देन वहाँ पे ऐड अ coupon code करना है और KRIPESH एंटर कर देना है। वहाँ से आपको दो महीने फ्री में Teachable मिल जाएगा, आप लोग यूज़ करके देख लो। उसके बाद आप लोग चाहो तो इसको कैंसिल भी कर सकते हो या फिर इनके एनुअल प्लान पे भी स्विच कर सकते हो। अब अगर मैं इसके कुछ प्रोस की बात करूँ तो जो Teachable का PRO प्लान है वो काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर आपको कोडिंग स्निपेट्स डालने के ऑप्शन मिल जाते हैं, इनका बिल्ड इन मार्केटिंग टूल है, Coupon Generator कर सकते हैं हम लोग बल्क में। इनका जो page builder है it is decent, ease of use मिल जाती है आपको Teachable में। इनका customer support is also decent और जो इनका टेम्पलेट एडिटर है ईमेल सेंड करने के लिए वो भी काफ़ी अच्छा है। अब अगर मैं इसके कुछ कॉन्स की बात करूं तो इनका कोई फ्री प्लान नहीं है और जो इनका बेसिक प्लान है उस पर भी काफ़ी यहाँ पर चार्जेस आपके कट जाते हैं। पेपाल ये स्ट्राइप का सपोर्ट नहीं है तो इनका बेसिक प्लान भी यहाँ पर अच्छा नहीं है। और जो इनका एडमिन interface है वो भी मुझे थोड़ा स्लोअर साइड पर लगा है। जो स्टूडेंट के लिए जो interface है जहाँ से वीडियो प्लेबैक होते हैं वो सब फास्ट है, लेकिन जो एडमिन interface है वो मुझे यहाँ पर थोड़ा स्लोइश फील हुआ है। सो, क्या आपको Teachable लेना चाहिए? मेरे हिसाब से Teachable का जो बेसिक प्लान है वो ज़्यादा अच्छा नहीं है, लेकिन जो इनका PRO प्लान है वो कंप्लीट वैल्यू फॉर मनी है। वहाँ पे आपको काफ़ी सारे features मिल जाते हैं। तो अगर आपको उन features की रिक्वायरमेंट है, वेबहुक्स चाहिए, ईमेल मार्केटिंग चाहिए, सारे यूजर्स को ईमेल करना है, कोर्स कंप्लीशन का सर्टिफिकेट चाहिए, आपके खूब सारे स्टूडेंट्स है, अच्छे से मैनेजमेंट चाहिए, तो फिर जो इनका PRO प्लान है इट इज़ गुड. और अगर आपको यहाँ पे कोडिंग क्लासेस करनी है तो भी Teachable यहाँ पर एक अच्छा ऑप्शन रहेगा। लेकिन अगर आपका बजट कम है, अगर आपको बेसिक प्लान चाहिए तो शायद से फिर Thinkific एक ज़्यादा बेटर ऑप्शन रहेगा। So that's all for this one. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप लोग इसको थम्स अप दे सकते हैं, मेरे नीचे दिए गए लिंक से परचेज कर सकते हैं मुझे सपोर्ट करने के लिए। And I will see you guys in the next one. Good bye.